नमस्कार दोस्तों, आपको मेरे YouTube चैनल में फिर से स्वागत है जिसका नाम है buy sell signal software. अगर आप शेयर मार्केट में काम करते हैं और लॉस से परेशान हैं या फिर आप जितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं उतना रिटर्न आपको नहीं मिल रहा है, तो थोड़ा सा टाइम निकाल के वीडियो को देख लीजिए, शायद ही आपके लिए कुछ बेनिफिट हो सकता है। आज को मैं बैंक Nifty के ऊपर बेस करके वीडियो बना रहा हूँ। आज का जो मेन टॉपिक है वो बैंक Nifty एंड ऑप्शन में कैसे ट्रेड किया जाए। तो अगर आप बिगिनर है, ऑप्शन में ट्रेड करना चाहते हैं या करते हैं, एक्सपेक्टेशन का जैसा रिजल्ट नहीं मिलता है, तो थोड़ा सा टाइम निकाल के वीडियोस को अंत तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले देखिए, लेफ्ट हैंड साइड में बैंक Nifty का एक चार्ट खुला हुआ है, राइट हैंड साइड साइड में मैं बैंक Nifty का ऑप्शन का एक चार्ट लगाया हूँ और दोनों को स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करूँगा। तो सबसे पहले मैं बैंक Nifty का चार्ट को थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ, उसको थोड़ा ड्रैग करके बड़ा कर लेता हूँ। जैसा बैंक Nifty में ये जो रेड कलर का एरो दिखाई दे रहा है, दिस इज द सिग्नल. तो जब भी कोई सिग्नल बनेगा ऑटोमेटिकली स्क्रीन का ऊपर एक पॉपअप आ जाएगा साउंड के साथ, इस टाइप का। ये देखिए, ये जो मैसेज बॉक्स आपको यहाँ पर दिख रहा है, देखिए यहाँ पर लिखा है get ready to sell bank Nifty at the rate in that value. तो ये जो मैसेज बॉक्स आप देख रहे हैं, मार्केट में कहीं पर भी कॉल बना ऑटोमेटिकली स्क्रीन के ऊपर पॉपअप आ जाएगा। और इस मैसेज बॉक्स को ऑन करने के लिए जस्ट राइट क्लिक करना है। हम लोग का सॉफ्टवेयर में पैरामीटर में जाके देखिएगा, अलर्ट एंड वॉइस बोल के दो बटन दिया हुआ है, जस्ट इसको आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो जब भी कोई कॉल बनेगा उस टाइप का मैसेज बॉक्स आ जाएगा, मतलब हम लोग को ढूंढने का ज़रूरत नहीं है जो अभी कहाँ पर कॉल बन रहा है, या फिर वन बाय वन किसी को चेक करने का भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। जैसे कॉल बनेगा राइट, उसका साइड में देखिए उसका डिटेल्स लिखा हुआ है, कौन सा वैल्यू में कॉल दिया है। जैसे ये कॉल बना था three five nine thirty one point one इस वैल्यू में, उसी टाइम ऊपर में देखिए स्टॉप लॉस का भी लाइन शो कर रहा है, नीचे में T one T two T three बोल के तीन टारगेट भी शो कर देगा। अब क्वेश्चन ये है जो क्या ये कॉल जेन्युइन था, इसमें ट्रेड करना था या नहीं करना था। तो क्या क्या चीज़ हम लोग को देखना पड़ेगा जिसका बेसिस में हम लोग इस कॉल को कंफर्म बोलेंगे। तो हम लोग का यहाँ पर कुछ कंडीशन होता है जिसे हम लोग को ध्यान में रखना है। सेल का कॉल में हम लोग का फर्स्ट कंडीशन है नीचे का रिबन का कलर को रेड होना चाहिए। देखिए नीचे का रिबन का कलर पहले ग्रीन हो गया हुआ था, ग्रीन मतलब यहाँ पर बायर्स ज़्यादा था, रेड मतलब सेलर्स बढ़ चुका है। तो ये हम लोग का first condition. Second condition, signal का पहले स्टार बनेगा वो भी रेड कलर का, तो दिखाई दे रहा है मुझको उसका पहला वाला कैंडल भी एक रेड कलर का स्टार है, तो ये हम लोग का सेकंड कंडीशन है। और इस चार्ट का ऊपर येलो लाइन का एक येलो लाइन आपको दिखाई दे रहा है, येलो लाइन का नीचे मार्केट को आना चाहिए। मिडिल में दो ग्रीन लाइन दिख रहा है जो आपस में क्रॉसओवर होके मेरा इस पॉइंट पे देखिए पिंक हो गया, तो ये भी एक संकेत है जो नीचे आने का। बट इससे भी बहुत ही इंपॉर्टेंट जो कंडीशन है, नीचे का हम लोग का ये लाइन इंडिकेटर है। ये जो लाइन इंडिकेटर आपको दिख रहा है, देखिए इसका कलर एक बार रेड हो रहा है, एक बार ग्रीन हो रहा है, continuously red green red green हो रहा है। कलर फैक्टर नहीं है, ऑब्वियसली ग्रीन मतलब यहाँ पर बायर्स बढ़ रहा है, रेड मतलब सेलर्स बढ़ रहा है, बट मेन जो फैक्टर है वो है मिडिल का व्हाइट हॉरिजॉन्टल लाइन।
जहां पर मैं ये सर्किल ड्रॉ किया, तो जहां से लाइन वाइट लाइन को तोड़ के नीचे आने लगेगा या नीचे आ गया आपको दिख रहा है, उसका मतलब है आप स्ट्रांगली सेलिंग जोन में घुस गए। तो बेसिक तीन कंडीशन आपको देखना ही है। जो ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट पे जो सेल का कॉल बना था, स्टार था, नीचे का रिबॉन रेड था और लाइन भी न्यूट्रल का नीचे आया था। तीनों कंडीशन मैच होने का मतलब है ये एक स्ट्रॉन्ग कॉल है, आप यहाँ पर एंट्री ले सकते हैं। तो एंट्री तो ले लिया, अब आप एग्जिट कब करेंगे? एग्जिट करने के लिए देखिए बेसिकली आप अपना एक्सपेक्टेशन का हिसाब से कहीं पर भी एग्जिट कर सकते हैं। पहला बात देखिए, इस कैंडल पे आपको फर्स्ट टारगेट हिट किया बारह बजकर पैंतालीस मिनट पे, एक बजकर पाँच मिनट पे आपको सेकंड टारगेट हिट किया था और फाइनली थर्ड टारगेट हिट किया था आपका दो बजकर तीस मिनट पे। तो मैक्सिमम तीनों टारगेट अगर अचीव हो जा रहा है तो बेटर है निकल जाने के लिए। अदरवाइज अगर आप वेट करना चाहते हैं तो किस बेसिस पे वेट करना है? वेट इस बेसिस पे करना है, मिडिल में दो लाइन अभी भी पिंक होकर चल रहा है, जब तक इस दोनों लाइन में आपस में क्रॉसओवर नहीं होगा और इसका कलर ग्रीन नहीं हो जाता है तब तक आप इसको कैरी ऑन कर ही सकते हैं। या फिर नीचे का जो लाइन इंडिकेटर है ये जब तक दोबारा व्हाइट लाइन को तोड़ के ऊपर नहीं जाता है तब तक आप वेट कर ही सकते हैं। तो एंट्री तो ले लिए, मार्केट जब तक आपको एग्जिट नहीं करा रहा है तब तक लंबा प्रॉफिट लेते रहिए, क्योंकि हर रोज़ मार्केट प्रॉफिट नहीं देता है, तो जिस दिन दे रहा है उस दिन दबा के लेना चाहिए। तो entry and exit very important. उसका अंदर अगर आपको कहीं पर भी लग रहा है मैं एक्सपेक्टेशन का जैसा प्रॉफिट हो रहा है तो मैं चाहता हूँ आप निकल भी सकते हैं। तो ये तो रहा Nifty का चार्ट, सॉरी बैंक Nifty का चार्ट। अब बैंक Nifty में मार्केट काफ़ी ज़्यादा गिरा है, तो इसका मतलब है अगर मूवमेंट नीचे का तरफ है तो कॉल भी नीचे गिरेगा और पुट आपको बाय करना है। तो अभी मैं थोड़ा सा पुट का चार्ट पे आऊँगा, तो यही चार्ट को मैं थोड़ा सा इधर बड़ा कर देता हूँ। अब आपको दिखाई दे रहा है जो ये मार्केट ओपन हुआ था उसी दिन सुबह का टाइम मार्केट काफ़ी फ्लैट रहा। सबसे पहले देखिए यहाँ पर दोनों लाइन क्रॉस ओवर होके ग्रीन हुआ है, तो ये ग्रीन आपका पहला वाला सेलिंग का एग्जिट पॉइंट है। जैसे ये जो सेल का कॉल आया था इसका एग्जिट आप यहाँ पर इसको बोल सकते हैं, या फिर नीचे का जो लाइन इंडिकेटर जब जीरो को तोड़ के ऊपर चला जाएगा यहाँ पर भी आप इसको एग्जिट बोल सकते हैं। तो हम लोग देखेंगे ये जो कॉल बना था बैंक Nifty में ग्यारह बजकर तीस मिनट पे, साढ़े ग्यारह बजे का आसपास, उस हिसाब से हम लोग का पुट बाय कराया बारह पंद्रह, मतलब थोड़ा सा लेट में एंट्री दिया है। तो यहाँ पर बाय का कॉल दिया है, यहाँ पर भी ऐसे लिख के आ जाएगा जिस वैल्यू में thirty four point five five value को मैं आपको यहाँ पर एंट्री दिया है। और यहाँ पर कंसेप्ट यही है, सेम चीज़ देखना है, नीचे का रिबन ग्रीन हुआ है कि नहीं, लाइन न्यूट्रल के ऊपर गया है कि नहीं, और यहाँ पर भी स्टार देखना है। जैसे स्टार मुझे दिख रहा है जो दो तीन कैंडल बाद आया, तो स्टार जब तक आएगा नहीं तब तक वेट करना है। तो बेसिकली आपका एंट्री होगा बारह बजकर पचास मिनट का कैंडल। इस टाइम मार्केट का वैल्यू था सेवेंटी रुपीज़।
तो आप सत्तर रुपीज़ में, सेवेंटी रुपीज़ में भी अगर आप एंट्री लेते हैं तो भी आपको दिखाई दे रहा है जो लंबा एक प्रॉफिट देखे गया। मार्केट गिरने का मतलब है पुट बाय करना है, जिस दिन मार्केट उठेगा उस दिन आपको कॉल बाय करना है। That is a very common concept. But उसका साथ साथ अगर आप सॉफ्टवेयर का स्ट्रैटेजी भी एज पर स्ट्राइक प्राइस देखते हैं तो काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्पफुल होगा। तो ये जो सॉफ्टवेयर है ये not only for bank Nifty, इसमें आप Nifty, स्टॉक, कमोडिटीज सबके लिए सॉफ्टवेयर एप्लीकेबल है। तो अगर आप इंटरडे ट्रेडर है, इस मार्केट में काम कर रहे हैं या एक्सपेक्टेशन का जैसा रिजल्ट नहीं ला पा रहे बैंक Nifty या ऑप्शन में कहीं पर भी काम कर रहे हैं, तो ये इंडिकेटर काफ़ी हद तक आपको हेल्प कर सकता है। तो आशा करता हूँ समझ में आया है क्या कंसेप्ट है। बहुत ही सिंपल टेक्निक है, ट्रेंड को समझना है, कंडीशन को मैच करना है। यहाँ पर कंडीशन ही इंपॉर्टेंट है। अगर कंडीशन मैच होता है तो ट्रेड करेंगे, कंडीशन मैच नहीं होता है तो ट्रेड नहीं करेंगे। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा ऑब्वियसली लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए। और मेरा साथ ज्वाइन होने के लिए देखिएगा मेरा डिस्क्रिप्शन में मेरा डिटेल्स दिया हुआ है। अगर आप अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, अकाउंट ओपन करने से एक बेनिफिट मेरा तरफ से मिलेगा, LIVE MARKET में live support. Live support in the sense आप व्हाट्सएप में कभी भी कॉल मैसेज कर सकते हैं। जो अगर आपका कोई पोजीशन आप बना रहे हैं या आप पोजीशन पे आपका फंसा हुआ है कोई पोजीशन, तो आप मुझसे डायरेक्टली मैसेज करके एक आ, मतलब एडवाइस ले सकते हैं। तो thank you, thank you so much. Video अगर अच्छा लगा ऑब्वियसली लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, कमेंट कीजिए। फर्स्ट टाइम चैनल को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you, thank you so much.